ग्यास जलाकर कढ़ाई को गरम करें ऑईल गरम कीजिए ऑईल अच्छे गरम होने के बाद यह रेडी मेड पानी पूरी चिप्स हैं इससे अच्छे से दोनों सब्लाटते हुए फ्राई कर लेना है देखे रहे हैं वीडियो में दिखाई जैसा बिलकुल ऐसा है कर लिजिए वीडियो अच्छे ले तो लाइक शेयर सब्सक्राब जरूर करें तो इसको दोनों सब्लाटते भी फ्राई कर लिजिए बढ़िया कम आच पर ही अच्छे से बहुत जल्दी सिखते हैं बहुत जल्द से सारे को बाहर निकाले फिर आगे देखते हैं सबी को इस तरह से हलका सामने से तोड़ लीजिए इसे प्लेट सर्व करने के लिए से तोड़े अब इसमें डाले जिए एक बारिक कटा हुआ प्याज सबी में फिल कर दे अब ये सेव है कुछ बुजिया इस टैप में डाल देजिए अगर यहां पे कुछ और फसंद आप यहां पे वो सब चीज भी डाल सकते हो बड़िया ये मेठा दई है इस हलका सा नमक मिलाने के बाद ये मेठा दई को भी डाल देजिए अगर आपको खटा पसंद खटा डाले और ये अनार के दा दाने हैं इसे भी डाल दीजिए इससे इसका टेस्ट चबाते सब बहुत अच्छा आता है एक सट डालने के बाद फिर उपर से फिर प्याज डालना है सभी में फिर से डाल दीजिए से फिल करने के बाद फिर से माना डालेंगी अनार के दाने है तहीं डालने रहें के बाद आनार दाने डालेंगी सभी में फिल कर लेजिए इसमें बढ़िया इस तरह से सभी को सभी में डालने के बाद आप यहां पे अनार दाने से और सजा लेजिए बढ़िया खटा मीठा सा पानीपुरी रडिए ठैंक्स परवाज़ाई